दुनिया में कई ऐसे देश हैं जहां वैक्सीन तो है लेकिन लोग वैक्सिनेशन में रुची नहीं ले रहे हैं। अब तमाम देशों में सरकार और निजी कमपनियां लोगों को प्रेरित करने के लिए तरह तरह के लुभावने ओफर दे रही है। चलिए बताते हैं कि दुनिया में वैक्सीन लगवाने के लिए किस-किस तरह के ओफर दिये जा रहे हैं। चीन में दोहरी रणनीती अपनाई जा रही है। चीन में सरकार और कमपनियां वैक्सीन लगवाने के लिए कई तरह के ओफर दे रही है। तो कुछ शहरों में अनिवार ये वैक्सिनेशन का आदेश सुना दिया गया है। हेनान प्रांत के एक शहर में स्थानिय सरकार ने टीका न लगवाने वालों को नौकरी से निकालने की चेतावनी के साथ ही बच्चों की पढ़ाई और घर तक छीनने की धमकी देदी है। अमेरिका में चुट्टी, कैश, वैक्सिनेशन सेंटर तक कैप का किराया, फ्री डोनेट, फ्री बियर, गांजा, फ्री पॉपकॉन जैसे ओफर दिये जा रहे है। बीजिंग में फ्री आइसक्रीम, शादी की आलबम पर 10 फीसिदी की चूट दी जा रही है। इसराइल में फ्री खाना और फ्री ड्रेंक दी जा रही है। भारत की बात करें तो दिल्ली में कई रेस्टरॉण और होटल में 25 से 30 फीसिदी की चूट दे रहे हैं।